Hello everyone, welcome to class 11th history और हमारा चैप्टर 8 चल रहा है CONFRONTATION OF CULTURE। और यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि किस तरीके से जो डिफरेंट डिफरेंट ट्राइब्स हैं हमारी, वो डिफरेंट ट्राइब्स क्या कर रही हैं कि किस तरीके से वो साउथ अमेरिका में बसी थी या अमेरिका में बसी थी। अगर हम लार्जेस्ट की सिविलाइजेशन की बात करें तो वो है साउथ अमेरिका में, वो थे क्वेशुआस या फिर इनकास जो कि पेरू में थे। ट्वेल्थ सेंचुरी में जो फर्स्ट इनका है मानको कैपैक, उन्होंने अपना कैपिटल स्टैब्लिश कर दिया कुस्को में। और बड़े ही खतरनाक टाइप के लोग, तो इनका एक्सपेंशन बिगन हो जाता है नाइन्थ इनका में। और जो मैक्सिमम एक्सटेंड था इनका का लगभग 3000 माइल तक फैला था, लाइक इक्वाडोर से पूरे चीले तक। एम्पायर कैसा था? हाईली सेंट्रलाइज्ड था। हाईली सेंट्रलाइज्ड का मतलब क्या था कि सारी पावर जो थी ना एक जन या एक फैमिली के हाथ में थी और किंग रिप्रेजेंटेटिव था हाईएस्ट सोर्स ऑफ अथॉरिटी का। पर एक चीज़ पता है क्या, देखिए कि किंग के पास सारी अथॉरिटी होने के बावजूद भी सारी प्रॉपर्टी किंग की नहीं होती थी, प्रॉपर्टी कम्युनिटी में टोटली डिवाइडेड रहती थी, जिसकी वजह से ये कबीले वाले जो थे, ये जो ट्राइबल पीपल थे, ये <clears throat> अच्छे से रूल कर पाते थे। अगर हम न्यूली कंकर्ड ट्राइब्स की बात करें, अब देखो अगर एक ट्राइब को ऊपर पहुँचना है, एक जन को ऊपर पहुँचना है, तो ऑब्वियस सी बात है कि <laughs> उसको और जन को क्या करना पड़ेगा, नीचे झुकाना पड़ेगा। दो ही तरीके होते हैं किसी चीज़ पे आ, जो है सक्सेस पाने के। फर्स्ट वे क्या होता है, या तो आप उन सब में सबसे स्ट्रांग हो, या फिर सेकंड क्या है कि बाकी सारे जो जन है वो आपसे वीक हो। अब अपने आप को सबसे स्ट्रांग साबित करने के लिए आपको बाकी जनों को हराना पड़ेगा। तो ऐसे ही वो क्या करते थे, डिफरेंट डिफरेंट ट्राइब्स पे अटैक करा करते थे और वो अपने आप को, मतलब उनको अपने ही अंदर एब्जॉर्ब कर लिया करते थे। अब जो भी सब्जेक्ट था वहाँ पे, यानी कि जो भी जना था, उसको क्वेंचुआ ही लैंग्वेज बोलनी होती थी, जो कोर्ट की लैंग्वेज थी। अब जो ईच ट्राइब थी वो इंडिपेंडेंटली रूल की जाती थी बाय काउंसिल ऑफ एल्डर्स के द्वारा, जिसमें बड़े लोग रहा करते थे। But tribe as a whole किसके अंदर थी, वो किंग के अंदर थी, रूलर के अंदर सेंट्रल जो पावर थी। अब इस टाइम पे जो लोकल रूलर्स थे उनको रिवार्ड किया जाता था उनके मिलिट्री कोऑपरेशन के लिए, जैसे कि आस्तिक एम्पायर, इनका आस्तिक एम्पायर की जैसे इनका जो इनका इनका एम्पायर था, उन्होंने क्या करा कि इन्होंने एक कॉन्फेडरेसी करी और इन्होंने इनकास को अपने किसमें ले आए, कंट्रोल में ले आए।
अब इसका मतलब क्या है, अगर हम लेमन लैंग्वेज में, सिंपल लैंग्वेज में समझे तो इनकास क्या किया करते थे, एक तरीके से उनका जो आ, मकसद था वो क्या था, एक्सपेंशन, चीज़ों को एक्सपैंड करना, चीज़ों को बढ़ाना। और इनका ये काम सफल भी हुआ क्योंकि आप ये देखो कोई रिटर्न रिकॉर्ड तो है नहीं पॉपुलेशन का, पर माना जाता है कि इनके ग्रुप में लगभग वन मिलियन पीपल यानी कि दस लाख लोग रहते थे। जी हाँ, दस लाख लोग। अब एस्टेक्स के जैसे इन इनकास भी मैग्निफिसेंट बिल्डर्स थे। उन्होंने रोड्स बनाई माउंटेन के through from Ecuador to Chile. अगर देखिए यहाँ पे अगर हम देखें तो ये क्या है, ये चीले हैं और इक्वाडोर कहाँ है, ये देखिए यहाँ पे ऊपर इक्वाडोर है। तो यहाँ से लेके यहाँ तक की इन्होंने क्या बना दी थी, रोड बना दी थी। इतने ज़्यादा बढ़िया ये आर्किटेक्चर में थे। और उनके जो फोर्ट्स थे वो स्टोन स्लैब्स के होते थे, बहुत ही परफेक्टली कटेड होते थे। और सारी टेक्नोलॉजी कैसी थी, लेबर इंटेंसिव टेक्नोलॉजी, यानी कि अगर स्टोन की स्टोन की भी कार्विंग करनी है, कोई चीज़ अगर अच्छे से बनाना है तो क्या है, लेबर इंटेंसिव टेक्नोलॉजी ही हमको यूज़ करनी पड़ेगी। लेबर बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड लेबर थी और बहुत ही बढ़िया तरीके से उनको मैनेज किया जाता था। अब जो बेसिस है इनका सिविलाइजेशन का वो था एग्रीकल्चर। लाइक आप ये देखो कि सॉइल वहाँ पे कैसी थी, इम्फर्टाइल थी। अब इम्फर्टाइल सॉइल होने के बावजूद भी उन्होंने क्या करा, हिल साइड पे टेरेस फार्मिंग शुरू कर दी। पता नहीं कहाँ कहाँ से ड्रेनेज लेके आए, इरिगेशन लेके आए। और माना जाता है कि पंद्रह सौ में जब इनका टाइम चल रहा था, जो कल्टीवेशन थी, यानी कि एक तरीके से जो प्रोडक्शन थी एंडियन हाईलैंड्स की, वो बहुत ज़्यादा है जो प्रोडक्शन आज के समय में है। इसके दो रीज़न हो सकते हैं, या तो उनकी टेक्निक्स बहुत स्ट्रांग थी, या फिर अब की अगर हम बात करें तो शायद वो सॉइल इतनी ज़्यादा इरोड हो चुकी है कि उस पर उतना अच्छा एग्रीकल्चर नहीं हो सकता है। There could be two aspects of it, हमको नहीं पता कि क्या सही है क्योंकि हिस्ट्री सबूत मांगती है, सॉरी साइंस सबूत मांगती है। अब हिस्ट्री में क्या है, हिस्ट्री अगर सबूत देती है तो फिर तो ठीक है, वो थ्योरी बन गई, सबूत नहीं दे रही है तो आपके थॉट्स पे सोच दे रख देती है कि आप जो सोचना चाहो भाई आप सोच ले सकते हो, हम आप पे कोई थोप नहीं रहे हैं कि आपको यही सोचना है। That's the best thing about history. उनकी वीविंग और पॉटरी की कला बहुत ही हाई क्वालिटी की थी। मतलब आप समझो कि अगर आप उनकी पॉटरी या वीविंग का अब भी अगर चेक करें तो it's like कि मोस्ट ब्यूटीफुल कार्विंग्स, जो one of the most beautiful carvings करते थे वो। उनका कोई राइटिंग का सिस्टम डेवलप नहीं था, बट फिर भी अकाउंटिंग का सिस्टम था जिसको वो क्यूपी बोला करते थे, जिसके अंदर कुछ स्पेसिफिक मैथमेटिकल यूनिट्स थी जिससे वो कैलकुलेट किया करते थे सारी चीज़ों को। अब देखिए ये एक आपका दे रखा है इनकास के आर्ट। अब जो आर्ट एंड कल्चर था ना इनकास का, वो बहुत ही गजब था, बहुत ही गजब इन द सेंस कि मोस्ट विजिटर जो आज भी है ना वो वंडर रह जाते हैं कि इतना खूबसूरत आर्ट और स्किल किसी का कैसे हो सकता है।
जैसे कि हम चिलियन पोइट नेरुदा की बात करें, जिसने एक तरीके से क्या बताया कि कैसे आवर्स ऑफ हार्ड वर्क लगा होगा थाउजेंड्स ऑफ पीपल का, जो शायद फोर्स किए गए होंगे या अपनी मर्जी से इन्होंने ये काम किया था, क्या क्या लगा होगा इसको उन्होंने इस पोइट्री में बताया छोटा सा कि जो मैसन था, जो मिस्त्री था ना, उसने एकदम अपनी ज़िंदगी भर की मेहनत लगा दी होगी। आइसमैन के आँसू होंगे इसमें, ज्वेलर की क्रश्ड फिंगर्स होंगी, फार्मर्स की उम्मीदें होंगी, पॉटर का क्ले होगा और शायद कुछ नई जिंदगियाँ इसके अंदर बनते बनते तबाह हो गई होगी। और कुछ कई लोगों के यहाँ पे सौरों दबे हैं, कई लोगों की खुशियाँ दबी है, कुछ लोगों का दर्द दबा है, बट मुझे वो ब्लड दिखाओ जो तुम्हारी कुल्हाड़ियों से निकला होगा जब तुम इसमें कुछ बना रहे होगे और गलती से तुम्हारा हाथ कट गया होगा। मुझे वो जगह दिखाओ जहाँ पे तुमने इतनी मेहनत करी होगी, इतनी हिम्मत करी होगी कि तुमने ये बना के खड़ा कर दिया। बहुत खूबसूरत पोयम है। अगर आप इसका इंटरप्रिटेशन कोई और समझते हैं तो वो और अच्छी बात है। मुझे लगा कि इसमें इन्होंने यही क्राफ्ट चीज़ें बताई हैं। सो, अब जो ऑर्गेनाइजेशन था इनका एम्पायर का, with its pyramid like structure, इसका स्ट्रक्चर कैसा था? पिरामिड के जैसा स्ट्रक्चर था। अब इसके अंदर क्या था कि इनका चीफ जो थे लगभग इसके अंदर आ करते थे। अब एक चीज़ देखो, इनका एम्पायर की खास बात और अलग बात क्या थी कि जो चीफ था वही हेड था, सारी पावर क्या थी, सेंट्रलाइज थी, एक जने के पास थी। अब सारी पावर एक जने के पास होने के दो मतलब हो सकते हैं। एक तो ये कि ठीक है रूलिंग अच्छे से हो रही है, दूसरा अगर उसको कुछ हुआ, अगर वो कैप्चर हो गया, अगर उसको पकड़ लिया गया, तो इसका मतलब सारा कबीला ऑलमोस्ट तबाह है। और ऐसा ही हुआ था जब स्पेनियार्ड्स ने यहाँ पर अटैक किया था, उन्होंने आज़टेक एम्पायर को हिला के रख दिया था और उसके बाद आज़टेक और जो इनकाज एम्पायर थे वो यहाँ पर हट चुके थे। अब आज़टेक्स और इनकाज में सर्टेन फीचर्स जो कॉमन थे, बट यूरोप से बहुत डिफरेंट थे। आज़टेक्स और इनकाज एक तरफ अलग लाइफ जी रहे थे, यूरोपियन पीपल का लाइफ ही अलग था, उनका सोच ही अलग था। यहाँ पे सोसाइटी हायरार्कियल थी आज़टेक्स इनकास में, पर कोई प्राइवेट ओनरशिप नहीं थी किसी भी चीज़ की। पर यूरोप में प्राइवेट ओनरशिप थी। यहाँ पे जो चीज़ें होती थी इनकास आज़टेक्स के पास, वो क्या होती थी, वो एक तरीके से कम्युनिटी में डिवाइडेड होती थी, बट यूरोप में लोगों की अपनी होती थी। प्रिस्ट में, शमन्स में, उनमें प्रिस्ट शमन्स को, पुजारी लोगों को बहुत इज्जत दिया करते थे, बड़े बड़े टेम्पल्स बिल्ड हुए थे जिस, और गोल्ड और सिल्वर की ठीक है वैल्यू थी, बट उतनी ग्रेट वैल्यू नहीं थी जितनी यूरोप में थी कि हाँ भाई गोल्ड और सिल्वर तो बहुत ही बड़ी बात हो जाती है, तो ऐसा वहाँ पे नहीं था। अगर हम अब वोयाजेस ऑफ एक्सप्लोरेशन की बात करें बाय यूरोपियंस, वोयाजेस क्या होती है, जर्नीज, और एक्सप्लोरेशन क्या होता है, कोई भी नई चीज़ खोजना।
तो यूरोपियन का क्या था कि उनके यहाँ एक टाइम के बाद तबाही मच गई थी। अगर हम देखें तो प्लेग आ गया था, उसके बाद डिज़ास्टर, नेचुरल डिज़ास्टर्स हो गए थे, जिसकी वजह से उनकी अपनी प्रॉपर्टी जो थी ना वो ख़त्म होने लग गई थी, खर्च होने लग गई थी। तो उन्होंने क्या सोचा कि पूरे वर्ल्ड में घूमते हैं और पूरे वर्ल्ड से ट्रेड व्रेड करेंगे, और बहुत सारे मकसद थे उनके, वो हम अभी आगे देखेंगे। तो उन्होंने क्या किया, मैग्नेटिक कंपास बनने के बाद उन्होंने वर्ल्ड की जर्नी ऑलमोस्ट स्टार्ट कर दी। बातें ये सब हमें कहाँ पे पता चलती है, जैसे ट्रैवल लिटरेचर है, कॉस्मोग्राफी पे बुक्स हैं। कॉस्मोग्राफी का क्या मतलब होता है? कॉस्मोग्राफी का मतलब होता है science of mapping the universe. एक ऐसा कुछ जिसमें आप यूनिवर्स को मैप कर रहे हो, और इसमें क्या डिस्क्राइब किया जाता है कि बोथ हेवन और अर्थ दोनों ही चीज़ दिखाई जा रही है। ये एस्ट्रोनॉमी और ज्योग्राफी दोनों से ही अलग है। 1477 में जो टोलामी थे उन्होंने क्या लिखा, उनके जो रिटर्न था, रिटर्न स्क्रिप्ट, वो हमको कहाँ पे मिल, देखने को मिलती है, कैसे देखने को मिलती है कि जो तलोमीस थे और जो इजिप्शियन थे, उन्होंने पूरे वर्ल्ड को अरेंज किया था लैटिट्यूड में और लॉन्गिट्यूड में। उस हिसाब से जर्नीज आसान हो गई थी। अब यूरोपियंस के हिसाब से तीन ही कॉन्टिनेंट्स होते थे, यूरोप, एशिया, अफ्रीका। उन्होंने ना अभी तक एंटार्क्टिका ढूंढा था, ना ऑस्ट्रेलिया और नॉर्थ साउथ अमेरिका तो भूल ही जाओ। तो जो तुलेमी थे उन्होंने क्या सजेस्ट किया कि वर्ल्ड स्फेरिकल है, ठीक है, उनका सजेशन बिल्कुल सही था, लेकिन उन्होंने जो ओशंस की विड्थ है ना, जो ओशन कितने बड़े हैं, उस चीज़ को अंडर एस्टिमेट कर लिया था। अब यूरोपियंस को कोई आइडिया नहीं था जब वो शिप पे जर्नी पे निकल रहे थे कि उनको कितना जाना है, बट हाँ इतना ज़्यादा वो एस्टिमेट नहीं करते थे कि शायद वर्ल्ड का सेवेंटी परसेंट ओशन ही ओशन है। उनको लगा था हाँ ठीक है कुछ परसेंट होगा। फिर इसीलिए कई बार उनकी जर्नी अनसक्सेसफुल रह जाती थी, क्योंकि उन्होंने इस चीज़ को ठीक से नापा नहीं होता था कि लाइक इमेजिन नहीं किया होता था कि कितनी प्रॉब्लम आ सकती है। जो पीपल थे आइबेरियन पेनिनसुला के, जैसे कि जो पुर्तगीज स्पेनिश हैं, वो एक तरीके से उन्होंने एक पायनियर बने, एक उन्होंने शुरुआत करी एक्सप्लोरेशन की, जो सही मायने में एक्सप्लोरेशन था, फुल प्लानिंग के साथ। अब उसके बाद जो बात के हिस्टोरियन से उन्होंने क्या आर्ग्यू किया कि ठीक है ये कोई फर्स्ट वोयाजेस नहीं थी, ओल्ड वर्ल्ड में भी ये सब चीज़ें होती थी, जैसे कि अरब, चाइनीज़, इंडियंस, उन्होंने बहुत सारी चीज़ें नेविगेट कर रखी है, लाइक पहली बार नहीं हो रहा है कुछ, तो इनके अपने आपस में लड़ाई झगड़े चलते रहते हैं। अब क्वेश्चन अराइज होता है कि स्पेनिश को और पुर्तगीज़ को इतना ज़्यादा क्यों था कि वो मैरीटाइम कॉन्क्वेस्ट करें? तो मेजर तीन रीज़न थे, economic, religious, sorry religious and political. Economic क्या, पैसे से रिलेटेड, पैसे में उनकी तबाही मची गई थी, डीपॉपुलेशन हो गया था प्लेग की वजह से, सोना चांदी खत्म हो गया था, उसका शॉर्टेज हो गया था। तो इसकी वजह से क्या हुआ, उनको क्या लगा कि अब ठीक है इकोनॉमिक हमको बहुत फ़ायदा मिलेगा अगर हम डिफरेंट कंट्रीज ढूंढ के उनसे ट्रेड करते हैं।
रिलीजियस क्या फ़ायदा मिलेगा कि उनको क्रिश्चियनिटी फैलाना था तो डिफरेंट डिफरेंट रीजन्स में क्रिश्चियनिटी फैलेगी और पॉलिटिकल क्या उनको डिफरेंट जगहों पे रूल करना था। सो, इस पार्ट को आज हम यहीं तक रखते हैं। इसका अगला पार्ट हम कवर करेंगे अगले वीडियो में। आपको कोई भी कंफ्यूजन या क्वेरी है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। I'll try to answer each and every query as soon as possible. So thank you so much. Meet you all in my next video. Thank you.